नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। आइए बात करते हैं आज जंतु और पादप अनुकूलन। तो सबसे पहले बात करते हैं पादपों के आवास और उनके अनुकूलन। देखिए, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, बहुत ही इंपॉर्टेंट महत्वपूर्ण यहाँ से प्रश्न बनने के चांसेस होते हैं। तो आइए इनके एक एक पॉइंट्स के बारे में अच्छे से बात करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं जलोद्भिद के बारे में। देखिए, यहाँ पर एक ऐसा प्रश्न बना हुआ है कॉम्पिटिशन में जिसमें अंग्रेजी में पूछ लिया गया तो बच्चों को हिंदी में वापस बहुत कन्फ्यूजन हो गया। तो आप थोड़ा इनको अंग्रेजी में भी ध्यान रखिएगा। जलोद्भिद हाइड्रोफाइट्स का कहा जाता है इसे। तो क्या विशेषता है ऐसे पादपों की? यह पादप जल वाली मृदा में पाए जाते हैं तथा कुछ पादपों की जड़ें प्रकाश संश्लेषण करने के लिए हरे रंग की होती है, जिन्हें स्वांगीकारी जड़ें भी कहते हैं। तो जलोद्भिद जैसे नाम से ही पता चल रहा है, जलोद्भिद अर्थात जल वाली मृदा में पाए जाने वाले पादप, उन्हें कहा जाता है जलोद्भिद। और इनकी जो जड़ें होती है कुछ पादपों की, वो हरी होती है और जिनकी जड़ें हरी होती है वो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया कर सकती है। तो ऐसी जड़ों को कहा जाता है स्वांगीकारी जड़ें कहते हैं। जैसे अब इनके उदाहरण जैसे वेलिसेनेरिया, आइकोर्निया, सीजिटेरिया, रेननकुलस, हाइड्रिला, कमल, सिंगाड़ा। तो ये जो पादप पाए जाते हैं ये कैसी जगह पे पाए जाते हैं? जहाँ पर जल की मात्रा अधिक हो, जिसमें ऐसी मृदा जिसके अंदर जल की मात्रा अधिकतम हो। आइए बात करते हैं फिर मरुद्भिद के बारे में। मरुद्भिद, मरुद्भिद को कहा जाता है जेरोफाइट्स। तो मरुद्भिद नाम से ही पता चल रहा है, मरु यानी रे, रेगिस्तानी एरिया कह सकते हो, एक तरीके से रेतीली भूमि कह सकते हो। यह पादप शुष्क आवास में पाए जाते हैं और इनकी जड़ें गहराई तक होती है और जल अवशोषण के लिए मूल गोप पाए जाते हैं। देखिए यहाँ पर इसमें क्या विशेषता है। सबसे पहली विशेषता ये है कि ये शुष्क आवास में पाए जाते हैं और शुष्क आवास का मतलब ये होता है जो रेगिस्तानी इलाका होता है ऐसे इलाके में ये पाए जाते हैं। और इनकी जड़ें जो होती है वो बहुत गहराई तक होती है, क्योंकि इनको पानी की ज़्यादा आवश्यकता होती है तो इनकी जड़ें बहुत गहराई तक होती है। और इन पादपों की पत्तियां ग्रीष्म ऋतु में झड़ जाती है। ऐसा क्यों होता है? ऐसा इसलिए होता है क्योंकि ग्रीष्म ऋतु में गर्मी बहुत ज़्यादा पड़ती है और गर्मी के कारण सबसे ज़्यादा क्या होगा? वाष्पोत्सर्जन। जब वाष्पोत्सर्जन अधिकतम होगा तो जल की कमी आ जाएगी। तो पादप क्या करता है कि पत्तियों को झाड़ देता है, जिससे वाष्पोत्सर्जन की क्रिया रुक जाती है और पानी कम पानी की आवश्यकता होती है। और पत्तियां कांटों में रूपांतरित हो जाती है। जो पत्तियां होती है वो कांटों में रूपांतरित हो जाती है, क्योंकि कांटों पर प्रकाश सबसे कम पड़ता है तो वाष्पोत्सर्जन की क्रिया भी सबसे कम होती है। इसके कुछ उदाहरण है जैसे नागफनी और थोर और कैक्टस। तो ये जो पादप है ये कैसे इलाके में उगते हैं? ये मरुस्थलीय क्षेत्रों में उगने वाले पादप होते हैं। आइए बात करते हैं समोद्भिद के बारे में, जिसको मीजोफाइट भी कहा जाता है। समोद्भिद, सामान्य देखिए नाम समोद्भिद यानी सम, सम प्लस उद्भिद, सम यानी समान, जहाँ पर सामान्य जल आर्द्रता और ताप वाले आवास में ये पादप पाए जाते हैं।
और इन पादपों की विशेषता होती है कि इनकी जो पत्तियां होती है वो बहुत चौड़ी होती हैं, इनकी पत्तियां चौड़ी होती हैं और दोनों सतहों पर रंध्र पाए जाते हैं। यानी जो एक पादप की पत्ती जो होती है उस पादप की पत्ती पर ऊपर और नीचे दोनों तरफ क्या पाए जाते हैं, रंध्र पाए जाते हैं, ठीक है, जिसमें वाष्पोत्सर्जन की क्रिया होती है और गैसों का आदान प्रदान होता है। जैसे उद्यान पौधे, फसली पौधे, ये इसके उदाहरण हैं। आइए बात करते हैं फिर शीतोद्भिद के बारे में। शीतोद्भिद जिसे क्रायोफाइट्स भी कहा जाता है, तो क्या है शीतोद्भिद की विशेषता देखिए। क्रायोफाइट्स यह पादप शीत प्रदेशों या बर्फीली भूमि पर पाए जाते हैं। इनकी क्या विशेषता होती है, ये या तो शीत प्रदेश या फिर बर्फीली भूमि पर पाए जाते हैं। और साल्मोनेला एक पुष्पी पादप है। यहाँ पर देखिए साल्मोनेला की एक विशेषता बता रहा है, ये क्या विशेषता बता रहा है कि यह एक पुष्पी पादप है जो बर्फ के नीचे दबा रहता है, यानी बर्फीले क्षेत्रों में पाया जाता है और बर्फ के नीचे दबा होता है। तथा पुष्पन के समय उत्पन्न ऊष्मा से, ये बर्फ के पिघलने से पादप का केवल पुष्प ही बाहर निकला होता है। जो बर्फीला क्षेत्र होता है उस बर्फीले क्षेत्र में इसका जो पुष्प वाला भाग होता है वो बाहर निकला होता है और बाकी का भाग अंदर होता है, ठीक है। जैसे इसके उदाहरण है साल्मोनेला है, मॉस, मॉस जो होता है ये एक तरीके से कहा जाए तो मशरूम भी कह सकते हैं इसको, और लाइकेन। तो ये किस कौन सी कैटेगरी में आते हैं, ये आते हैं हमारे जो हमने कैटेगरी पढ़ रहे हैं शीतोद्भिद में, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं लवण मृदोद्भिद। लवण मृदोद्भिद, देखिए लवण मृदोद्भिद से क्या अभिप्राय है, जैसा कि नाम से ही पता चल रहा है, लवण, लवण किसे कहेंगे, सोडियम क्लोराइड है, है ना। तो जो लवण मृदोद्भिद लवण की मृदा में उत्पन्न होने वाले, तो यह पादप लवण युक्त मृदा अथवा दलदल में पाए जाते हैं और इन्हें लवणीय मृदा में सोडियम क्लोराइड, देखिए मैंने अभी कहा था आपको कि इनमें लवण पाए जाते हैं, तो सोडियम क्लोराइड NaCl, ये सोडियम क्लोराइड होता है। Magnesium chloride M G C L two, M G C L two, और क्या क्या होता है इसकी मृदा में, और मैग्नीशियम सल्फेट और घुलनशील लवण अधिक मात्रा में पाए जाते हैं। ऐसी मृदा में पाए जाने वाले पादपों को मैंग्रोव वनस्पति भी कहा जाता है। वेरी इंपॉर्टेंट, मैंग्रोव वनस्पति कौन सी कैटेगरी में आते हैं, तो ये है लवण मृदोद्भिद या मैंग्रोव वनस्पति किसे किन्हें कहा जाता है, तो उसमें ऑप्शन दे देगा आपको शीतोद्भिद, मरुद्भिद, है ना, समोद्भिद और लवण मृदोद्भिद। तो इसकी कैटेगरी हो जाएगी लवण मृदोद्भिद, इन्हें कहा जाता है मैंग्रोव वनस्पति। ऐसे पादपों की जड़ें ऊपर निकली हुई होती है जिन्हें जिन्हें न्यूमेटोफोर कहते हैं। और जैसे इसके उदाहरण है राइजोफोर, साल्मोनेला। देखिए यहाँ क्या होता है कि जो पादप होता है उस पादप की जो अंदर की जड़ें होती है वो जड़ें क्या होती है कि धरती से वापस बाहर निकल जाती है। ऐसा क्यों होता है? ऐसा इसलिए होता है कि जो भी लवण मृदोद्भिद में पाए जाने वाले पादप होते हैं उसकी मिट्टी के अंदर ऑक्सीजन की कमी होती है। तो ऑक्सीजन की कमी होती है, ये जड़ें ऑक्सीजन ग्रहण करने के लिए वापस धरती की ओर बाहर निकल जाती है, ठीक है, और इसीलिए इन्हें कहा जाता है न्यूमेटोफोर। मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।